नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल टेक में गुरुजी में। दोस्तों आपको पता है 2016 में एक भर्ती आई थी जेलवार्डन और फायरमैन की। जी हाँ फ्रेंड्स, जहाँ पे आपको मिले थे अड़तीस सौ छियासी पोस्ट, यानी तीन तीन हज़ार आठ सौ छियासी पद आपको मिले थे जेलवार्डन और फायर फायरमैन के सीधे भर्ती के लिए, जो कि आपका टोटली होना था मेरिट के बेस पर। जब आपने ऑनलाइन आवेदन देखा होगा इसका, तो काफ़ी कैंडिडेट्स ऐसे होंगे जो बहुत ही खुश हुए होंगे और यहाँ पर तैयारी में लग गए होंगे जेलवार्डन और फायरमैन की भर्ती के लिए। तो दोस्तों आपको पता होगा, लेकिन कुछ कारणों की वजह से ये भर्ती आपकी फंसी हुई पड़ी हुई है, अभी तक मैटर इसका कोर्ट में चल रहा है। लेकिन दोस्तों वहीं पे इसी के साथ 2015 में आपका एक भर्ती आया था यूपी पुलिस के लिए, कांस्टेबल पोस्ट के लिए, जिसकी भर्ती 2015 में फंसा हुआ मैटर था, लेकिन बाद में उसे सॉल्व करके टोटली मेरिट के बेस पर ही सॉल्व किया गया और मेरिट के बेस पे ही उनको फिजिकल एग्जाम किया गया। फिजिकल एग्जाम लेने के बाद उनका सिलेक्शन कर दिया गया कांस्टेबल पद के लिए। लेकिन दोस्तों ये कैंडिडेट्स ऐसे हैं जेलवार्डन और फायरमैन भर्ती वाले, जो अभी तक इनका मैटर सॉल्व नहीं हुआ है और उस भर्ती को सुनने में आ रहा है कि निरस्त कर कर फिर से 2018 में नई भर्ती लाई गई थी, जिसमें उनका फिर से ऑनलाइन एग्ज़ाम या फिर दोस्तों एग्ज़ाम करवा के आपका परीक्षा करवा के फिर भर्ती लेने की प्रोसेस को बताया गया है। तो फ्रेंड्स ये पूरा मैटर क्या है, नई भर्ती की परीक्षा में मुश्किलें क्यों आ रही हैं, इसका समाधान क्या है, और जो पुराने कैंडिडेट 2016 वाली भर्ती में थे जो टोटली मेरिट के ऊपर डिपेंड थे और फिर वो फिजिकल की तैयारी कर रहे थे, उनके साथ क्या न्याय हो रहा है वो भी हम देखने वाले हैं। सब कुछ यहाँ पर दोस्तों देखने से पहले आपको बताना चाहते हैं, जो हमारे चैनल पर नए हैं तुरंत चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबा दीजिएगा। चलिए फ्रेंड्स वीडियो को शुरू करते हैं और सबसे पहले हम आपके सामने एक छोटा सा वीडियो क्लिप ले आते हैं, जो कि अभी जल्दी आपका लखनऊ में इन सभी कैंडिडेट्स के द्वारा धरना प्रदर्शन किया गया था, जो यहाँ पर पूरी भर्ती को मेरिट के आधार पर ले जाना चाहते हैं, जो चाहते हैं कि ये भर्ती पूरा मेरिट के बेस पे ही होना चाहिए। क्योंकि जब इन्होंने फॉर्म को अप्लाई किया था उस समय इनको यही पता था कि पूरा फॉर्म जो आपका ये आया हुआ है, जो आपको यहाँ पर अड़तीस सौ छियासी पोस्ट मिल रहे हैं आपके जेलवार्डन और फायरमैन के लिए, उसकी जो भर्ती होने वाली है टोटली आपकी मेरिट के ऊपर होने वाली है। और उसी के बेस पे आपकी गवर्नमेंट ने भी यहाँ पर ये डिसीजन ले लिया था कि मैं जितने भी कैंडिडेट को यहाँ पे बुलाऊंगा फिजिकल एग्जाम के लिए, वो टोटली उनका फिजिकल एग्जाम ही करवाया जाएगा मेरिट के बेस पर और फिर उनका सिलेक्शन लिया जाएगा इन सभी पदों के लिए। तो फ्रेंड्स यहाँ पे क्या निष्कर्ष निकला और क्या अब इस समय देखा जा रहा है, इसके लिए छोटा सा वीडियो क्लिप है जो आपका धरने के समय का था लखनऊ का, उसको आप देख लीजिए। फिर इसके बाद आगे के प्रोसेस को हम समझते हैं।
भर्ती पूरी करा दे, नहीं तो हम लोग लखनऊ में उग्र आंदोलन करेंगे और जो मरेंगे मर जाएंगे, जो बचेंगे वो, वो वर्दी लेके जाएंगे। धन्यवाद।
तो फ्रेंड्स आपने ये वीडियो देख लिया। अब देखिए मैं आपको दिखाता हूँ जो आपका पेपर की कटिंग के माध्यम से आपके सामने मैं ले आया हूँ। देखिए इस भर्ती के बारे में यहाँ पे क्या लिखा हुआ है। और फिर दोस्तों 2018 में आपकी जो नई भर्ती आई हुई है उस भर्ती को रद्द करने के बाद आपकी 2018 में वो भर्ती अभी कोर्ट में मैटर उसका चल ही रहा था, लेकिन 2018 में एक नई भर्ती आ गई जेलवार्डन की और फायरमैन की, जो आपका लगभग 5419 पद के लिए दोस्तों आया हुआ था। जी हाँ फ्रेंड्स, 5419 पद के लिए आया हुआ है, जिसमें आपका एग्जाम करवाने के लिए सरकार यहाँ पे बोल रही थी, या जो आपका भर्ती बोर्ड है उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रबंध बोर्ड ने इसके लिए कोई जवाब अभी तक नहीं दिया है। और फ्रेंड्स इसका जो एग्जाम है वो भी अभी आप अभी तक आपका नहीं हो पाया है। अब दोस्तों वो एग्जाम क्यों नहीं हो पाया, देखिए यहाँ पे मैं आपको पेपर की कटिंग दिखाता हूँ जिसमें आपका सब कुछ क्लियर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ आप देख सकते हैं पुलिस अभ्यर्थियों ने की नियुक्ति की मांग। जी हाँ फ्रेंड्स देखिए लखनऊ जेल वार्डर, जेल कर्मी और फायरमैन 2016 की भर्ती प्रक्रिया के लिए अड़तीस सौ छियासी पदों के लिए दिए गए आवेदन रद्द होने पर नाराज अभ्यर्थियों ने धरना दिया है और विरोध दर्ज कराया है। इको गार्डन में जुटे अभ्यर्थियों ने मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री जी से भर्ती बहाल करने की मांग उठाई है और अभ्यर्थी राकेश वर्मा, दिनेश यादव और रजत पटेल ने इस पर आरोप लगाया है कि अचानक 2016 बैच की भर्ती निरस्त करना सही नहीं है, जबकि विज्ञापन के जरिए संशोधन करके 2018 बैच की भर्ती में उसमें फिजिकल नंबर को हटा देने पर अभ्यर्थियों ने गुस्सा व्यक्त किया है। दो हज़ार अठारह में दोस्तों नई भर्ती आई हुई है आपका जेलवार्डन और फायरमैन के लिए, वहाँ पर जो फिजिकल वाले नंबर्स थे उसको हटा दिया गया है, जिससे आपके दोस्तों कुछ कैंडिडेट्स हैं जैसे आपका वीरबहादुर जी हैं, राकेश वर्मा, रजत पटेल, दिनेश यादव और सोनू चौधरी जी हैं, जिनसे मेरी भी बात हुई है दोस्तों। और ये लोग बता रहे हैं कि ऐसा प्रक्रिया जो आप सरकार आपका अपना रही है, मुख्यमंत्री जी से उन्होंने निवेदन किया है कि जो आपकी दो हज़ार सोलह वाली भर्ती थी पहले उसको मेरिट के आधार पर पूरी कर दी जाए। इसके बाद जो नई वैकेंसीज आपकी आती हैं दो हज़ार अठारह में आई हैं, फिर दोस्तों जो भी आपका आगे की वैकेंसी आएगी उसमें आप परीक्षा का जो आपने नियम लगाया है वो आप करवा सकते हैं। लेकिन जब ये 2016 वाली भर्ती आपकी आई हुई थी उस समय टोटली आपका मेरिट के बेस पे ही होने वाला था, जैसा कि आपका 2015 में पुलिस भर्ती में किया गया था, वैसे ही सेम पैटर्न फॉलो करके इसका भी चाहते हैं वो कि जो है आपका टोटली मेरिट के बेस पे ही होना चाहिए। तो दोस्तों छात्रों की यही मांग है और इस मांग को सरकार किस हद तक ले जाती है और कोर्ट से क्या निर्णय आता है ये हमें देखना है। छात्रों के साथ न्याय होता है या अन्याय होता है, जो भी यहाँ पर होने वाला है, जो भी डिसीजन गवर्नमेंट का लिया जाएगा वो एक प्रकार से सही ही होगा। लेकिन फ्रेंड्स ये छात्र हैं काफ़ी परेशान लग रहे थे मुझे कि यहाँ पर उनके साथ ये अन्याय हो रहा है कि उनसे पहले जब फॉर्म को अप्लाई करवाया गया तो वो टोटली उनको बताया गया था कि आपका पूरा मेरिट के बेस पर होने वाला है। जब फॉर्म को पूरा फिलअप कर लिए तो बाद में नई नोटिस जारी कर दी जाती है कि यह भर्ती की प्रक्रिया रद्द कर दी जाएगी और इसमें फिजिकल के लिए ना बुलाकर फिर से नई भर्ती निकाली जाएगी। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे एक चीज़ मैं शेयर करना चाहता हूँ आप सभी लोगों से।
तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो भी कैंडिडेट्स हैं, देखिए आपका ये व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करने के लिए जो आपने दो हज़ार जो दो जो कैंडिडेट्स यहाँ पर 2016 में ऑनलाइन एप्लीकेशन भरे हुए थे, वो अपना प्रूफ दोस्तों इस नंबर पर सेंड कर दें। तो उनको एक दोस्तों व्हाट्सएप ग्रुप है या फिर दोस्तों जो उन्होंने ग्रुप संचालक बना ग्रुप संचालक जो भी है इस ग्रुप को चला रहे हैं, वो इस ग्रुप में आपको ज्वाइन करें ताकि कोई भी नई भर्ती से अपडेट होगी यहाँ पर, या इस भर्ती को लेकर कोई भी नया अपडेट होगा, जो भी आपके प्रोसेस चल रहे हैं, चाहे वो कोर्ट का मैटर हो या फिर दोस्तों कोई भी नया अपडेट उनको देना होगा, तो वो आपसे शेयर करने में, साझा करने में उनको आसानी होगी। तो जो भी यहाँ पे कैंडिडेट्स यहाँ सोलह वाले जो जेलवार्डन और भर्ती को यहाँ पर जेलवार्डन और फायरमैन की जो भर्ती है उसको मेरिट के बेस पे करवाना चाहते हैं, या फिर दोस्तों उनकी डिमांड जो भी है, जो अपना राय देना चाहते हैं उसके लिए, या फिर परीक्षा के थ्रू करना चाहते हैं, तो प्लीज़ आप अगर चाहें तो इस ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर बस सिंपली आपको कांटेक्ट करना होगा, या फिर दोस्तों अपने व्हाट्सएप ग्रुप में इस नंबर को सेव करना होगा, और जो कि दोस्तों यहाँ पर आपको सेंड करना होगा अपना 2016 का ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म का कोई भी प्रूफ, और जिससे वो आपको ग्रुप में ज्वाइन कर सकें। और दोस्तों जो भी इनकी राय होगी, जो भी यहाँ पे बातचीत होगा, जो भी निर्णय लिया जाएगा, वो यहाँ पे ईजिली किसी के थ्रू आपके आपके जो गवर्नमेंट है, आपकी जो सरकार है, वहाँ तक पहुँचाई जा सकेगी। जो भी आपकी मांगे हैं वहाँ पे पूरी होने के पूरे चांसेस बनते हैं। तो फ्रेंड्स या इस ग्रुप को आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो वीडियो दोस्तों अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा और अपने सभी फ्रेंड्स के पास शेयर कीजिएगा। फिर मिलते हैं दोस्तों नए अपडेट, नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।